नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं। भारतीय वायुसेना की ताकत बढ़ाने के लिए फ्रांस से पांच फाइटर जेट राफेल लड़ाकू विमान भारत पहुंच चुके हैं। आपको बता दें कि सोमवार को फ्रांस के मैरिनैक से राफेल ने उड़ान भरी थी और करीब तिहत्तर सौ किलोमीटर का सफर कर अम्बाला एयरफोर्स स्टेशन पर लैंड किए। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने ट्वीट कर लिखा, मुझे बेहद खुशी है कि भारतीय वायुसेना की लड़ाकू क्षमता को सही वक्त पर मजबूती मिली है। राफेल आने से हमारी एयरफोर्स की नई क्षमता से हमारी क्षेत्रीय अखंडता के लिए खतरा बनने वालों को चिंतित होने की जरूरत है। झारखंड मौसम विभाग के अनुसार 30 जुलाई से मानसून कमजोर रहेंगे। राज्य के कई क्षेत्रों में छिटपुट बारिश के साथ वज्रपात होने की संभावना है। आपको बता दें कि पिछले 24 घंटे में वज्रपात से छह लोगों की जान चली गई और दर्जन लोग घायल भी हुए हैं। झारखंड के दिव्यांग बच्चों को घर पर दी जाएगी शिक्षा। राज्य के वैसे दिव्यांग बच्चे जो स्कूल जाने में सक्षम नहीं हैं, उनके लिए घर पर ही पढ़ाई की व्यवस्था कराई जाएगी। वहीं वैसे दिव्यांग बच्चे जो साधन के अभाव में हर दिन स्कूल नहीं जा पा रहे हैं, उनके लिए ट्रांसपोर्ट की भी व्यवस्था की गई है। केंद्र व राज्य सरकार के सहयोग से इनकी व्यवस्था की जाएगी। केंद्र की मंजूरी के बाद राज्य सरकार ने दिव्यांग बच्चों के विशेष योजना की गाइडलाइन जारी कर दिया है। झारखंड में आज चार सौ पंचानवे नए संक्रमितों की पुष्टि हुई, जो पूर्वी सिंहभूम से 140, रांची से 127, धनबाद 60, palamu 34, चतरा 32, सरायकेला 21, पश्चिमी सिंहभूम 17, रामगढ़ 14, लोहरदगा 10, पाकुड़ 10, गढ़वा 7, गुमला 7, खूंटी 4, गिरिडीह 3, लोहरदगा 3, हजारीबाग 2, जामताड़ा 2, देवघर 1, दुमका से 1 हैं। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या दस हज़ार एक सौ तिरसठ है, जबकि चार हज़ार उनासी लोग स्वस्थ हुए और निन्यानवे की मृत्यु हो गई। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या पंद्रह लाख चौरासी हज़ार तीन सौ चौरासी है, जबकि दस लाख इक्कीस हज़ार छः सौ ग्यारह लोग स्वस्थ हुए और पैंतीस हज़ार तीन की मृत्यु हो गई। भारत में नए केस बावन हज़ार दो सौ तिरसठ मिले हैं। एक्टिव केस रांची चौदह सौ चौरानवे, पूर्वी सिंहभूम ग्यारह सौ इकहत्तर, धनबाद तीन सौ पैंतालीस, हजारीबाग दो सौ सतासी, कोडरमा दो सौ सैंतालीस, गढ़वा दो सौ उनचालीस, गिरिडीह दो सौ उनतीस, palamu दो सौ सत्ताईस, रामगढ़ दो सौ दो, गुमला एक सौ संतानवे, चतरा एक सौ पचपन, पाकुड़ एक सौ इक्यावन, सरायकेला एक सौ इकतालीस, लातेहार एक सौ अट्ठाईस, लोहरदगा एक सौ बीस, पश्चिमी सिंहभूम एक सौ नौ, साहेबगंज एक सौ पाँच, देवघर एक सौ दो, सिमडेगा पंचानवे, गोड्डा नब्बे, बोकारो इकसठ, खूंटी पैंतीस, जामताड़ा इकतीस, दुमका से अट्ठाईस मरीज एक्टिव हैं। झारखंड में संक्रमण की रफ्तार नहीं थमी तो 12 दिन में आंकड़ा सत्रह हजार पार होगा। झारखंड में पिछले 12 दिनों में कुल पॉजिटिव मरीज की संख्या दोगुनी हो गई है। स्वास्थ्य विभाग का अनुमान है कि अगले 12 दिनों में यानी 10 मई के आसपास मरीज की संख्या 17,000 से अधिक होगी। आपको बता दें कि 11 जुलाई को कुल छत्तीस सौ तिरसठ पॉजिटिव केस थे, जो कि ठीक 12 दिन बाद पॉजिटिव केस की संख्या बहत्तर सौ पचास हो गया है। यानी झारखंड में दोगुना होने की दर अब 12 से 13 दिन हो चुके हैं।
झारखंड में पहला प्लाज्मा डाल्टनगंज निवासी बुज़ुर्ग को मेडिका अस्पताल में संक्रमण से जंग लड़ रहे डाल्टनगंज निवासी पैंसठ वर्षीय बुज़ुर्ग को दान किया गया प्लाज्मा चढ़ाया गया है। आपको बता दें कि झारखंड में प्रयोग के तौर पर पहली बार किसी संक्रमित को प्लाज्मा थेरेपी शुरू की गई है। अस्पताल के डॉक्टरों का कहना है कि प्लाज्मा चढ़ाने के 24 से 48 घंटे में इसका असर दिखाई देना चाहिए, चूँकि यह सो थेरेपी नहीं है और इसका ट्रायल ही चल रहा है, ऐसे में अभी कुछ कहना जल्दबाजी होगा। गढ़वा और खूंटी के रह चुके एसपी आलोक कुमार का निधन, मुख्यमंत्री ने दी श्रद्धांजलि। झारखंड में ईमानदार अफसर की छवि रखने वाले आईपीएस अधिकारी आलोक कुमार का महज इक्यावन साल की उम्र में कैंसर की बीमारी से निधन हो गया है। आपको बता दें कि गढ़वा और खूंटी के एसपी रहे आलोक कुमार संयुक्त बिहार में डीएसपी बने थे। वर्ष उन्नीस सौ निन्यानवे वह बीपीएससी से बहाल हुए थे। मुख्यमंत्री hemant Soren और पुलिस के वरीय पदाधिकारियों ने बुधवार को जयपवन मुख्यालय में जाकर उनकी श्रद्धांजलि दी। गढ़वा में 31 जुलाई तक संपूर्ण लॉकडाउन। झारखंड में खतरनाक होते जा रहे महामारी को लेकर शासन प्रशासन ने फिर से मुश्कें कसनी शुरू कर दी है। एहतियात के तौर पर ज़िले में अलग अलग लॉकडाउन लगाया जा रहा है। आपको बता दें कि सबसे पहले चतरा, फिर हजारीबाग के बाद अब गढ़वा ज़िले में तेज़ी से पांव पसार रहे संक्रमण के कारण जिला प्रशासन ने 31 जुलाई तक ज़िले में संपूर्ण लॉकडाउन की घोषणा की है। आपको बता दें कि इस दौरान ज़िले में धारा 144 लागू रहेंगी। एक साथ एक जगह पर पाँच से अधिक लोग खड़े नहीं रह सकते हैं। झारखंड में कम्युनिटी ट्रांसमिशन पता लगाने के लिए फिर से होगा सर्वे सचिव। झारखंड में एक बार फिर से सर्वे कराया जाएगा, यह बातें स्वास्थ्य सचिव डॉक्टर नितिन मदन कुलकर्णी ने कहा है। उन्होंने कहा कि यह सही है कि जुलाई में केस की संख्या बढ़ी है, इस दौरान सबसे अधिक जाँच भी हुई है, कॉन्ट्रैक्ट ट्रेसिंग भी बढ़ी, सभी जिला मुख्यालयों में जाँच हो रही है, जल्द ही सीएचसी स्तर पर जाँच होगी। अभी जो भी केस मिल रहे हैं उनमें से पैंसठ प्रतिशत बिहार और बंगाल का कनेक्शन है। जामताड़ा जिला से श्री राम जन्मभूमि पूजन के लिए भेजा गया जल और मिट्टी। श्री राम की भव्य मंदिर निर्माण हेतु 5 अगस्त 2020 को अयोध्या में होने वाले भूमि पूजन के लिए विश्व हिंदू परिषद के द्वारा आयोजित सभी धर्म स्थलों से मिट्टी और पवित्र नदियों का जल संग्रह कर पूरे देश भर से भेजा जा रहा है। ठीक उसी प्रकार जामताड़ा जिला के अंतर्गत राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के कुशवेदिया मंडल के मंडल प्रमुख एवं समस्त ग्रामीणों के द्वारा मिट्टी व जल का संग्रह कर समाज के लोगों के द्वारा हनुमान मंदिर में संकल्प एवं पूजा किया गया और अयोध्या भेजा गया। palamu मेडिकल कॉलेज में वायरोलॉजी प्रयोगशाला का उद्घाटन मुख्यमंत्री। झारखंड के मुख्यमंत्री hemant Soren ने बुधवार को palamu मेडिकल कॉलेज में नवनिर्मित वायरोलॉजी एवं प्रयोगशाला का उद्घाटन किया। मुख्यमंत्री ने राजधानी रांची स्थित प्रोजेक्ट भवन से इसका ऑनलाइन उद्घाटन किया। इस अवसर पर स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता, स्वास्थ्य विभाग के प्रधान सचिव डॉक्टर नितिन मदन कुलकर्णी व अन्य पदाधिकारी मौजूद थे।
निशिकांत के पक्ष में बाबूलाल मरांडी सीएम के खिलाफ खोला मोर्चा। सांसद निशिकांत दुबे ने बुधवार की सुबह ट्वीट कर मुख्यमंत्री hemant Soren और डीजीपी पर आरोप लगाकर सनसनी फैला दी कि आपराधिक तत्वों के साथ मिलकर उस युवती की हत्या की साजिश रची जा रही है, जिसने 2013 में तत्कालीन मुख्यमंत्री hemant Soren के खिलाफ दुष्कर्म व अन्य धाराओं में मुकदमा दर्ज कराया था। लगे हाथ उन्होंने कई और भी आरोप लगाए हैं और एक के बाद एक कई ट्वीट किए। दोपहर होते होते मामले में रोचक रूप ले लिया, जब भाजपा विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी निशिकांत दुबे के पक्ष में खुलकर उतर आए और राज्य की पुलिस को कटघरे में खड़ा कर दिया। युवती की पिटाई मामले में बरहेट थानेदार पर आपराधिक मामला दर्ज। झारखंड के बरहेट थाना में युवती से मारपीट गाली गलौज मामले में निलंबित किए गए थानेदार इंस्पेक्टर हरीश पाठक की परेशानी बढ़ने वाली है। उन पर आपराधिक मुकदमा दर्ज होगा और एसपीडी ट्रायल से उन्हें सजा दिलाई जाएगी। डीजीपी एमवी राव ने साहेबगंज के एसपी को इससे संबंधित आदेश जारी कर दिया है। झारखंड में बासठ प्रतिशत महिलाओं को नहीं मिल रही प्रसव के समय मेडिकल सुविधा। झारखंड में भले ही मातृ मृत्यु अनुपात छिहत्तर से घटकर इकहत्तर हो गया हो, लेकिन हकीकत यह भी है कि अभी भी देश में प्रसव के दौरान झारखंड की महिलाओं को सबसे कम मेडिकल देखरेख की सुविधा मिल रही है। चौंकाने वाली ये नतीजा हाल ही में जारी रजिस्ट्रार जनरल ऑफ इंडिया के सैंपल रजिस्ट्रेशन सिस्टम की रिपोर्ट में सामने आए हैं। रिपोर्ट के अनुसार झारखंड में इकसठ दशमलव सात फीसदी बच्चे को जन्म के दौरान महिलाओं को मेडिकल देखरेख की सुविधा मिल रही है। रामगढ़ में शहरी क्षेत्र के अलावा कहीं नहीं खुलेंगे जूते और कपड़े की दुकान, उपायुक्त। रामगढ़ जिले में संक्रमण लगातार बढ़ता जा रहा है। सबसे बड़ी विडंबना यह है कि समाहरणालय परिसर में भी संक्रमण के मरीज अभी भी मिल रहे हैं। इस विषय को लेकर बुधवार को डीसी और एसपी ने संयुक्त रूप से जिला में तमाम अधिकारियों के साथ ऑनलाइन बैठक की। उपायुक्त संदीप सिंह एवं पुलिस अधीक्षक प्रभात कुमार के द्वारा सभी अधिकारियों को अपने अपने क्षेत्रों में संक्रमण के बचाव हेतु सरकार द्वारा जारी किए गए गाइडलाइन का अनिवार्य रूप से पालन कराने का निर्देश दिया गया। इस दौरान उपायुक्त ने सभी अधिकारियों से कहा कि रामगढ़ जिला अंतर्गत शहरी क्षेत्र जिनमें छावनी परिसर एवं नगर परिषद सम्मिलित है को छोड़कर अन्य किसी भी जगह पर कपड़े एवं जूते की दुकान खोलने की अनुमति नहीं दी गई है। लोहरदगा में संक्रमितों की संख्या देखते हुए कई इलाकों को बनाया गया जोखिम क्षेत्र। लोहरदगा में बढ़ते संक्रमण की संख्या को देखते हुए शहर के मेन रोड सहित अन्य कई इलाकों को जोखिम क्षेत्र बना दिया गया है। डीसी दिलीप कुमार टोप्पो ने बताया कि लोहरदगा जिला के नगर परिषद क्षेत्र अंतर्गत मिशन चौक से राणा चौक तक, महावीर चौक रोड, बरवाटी चौक, बाए अग्रवाल मोहल्ला इत्यादि क्षेत्रों में पॉजिटिव मरीज मिले हैं। अतः ऐसी स्थिति में उक्त क्षेत्रों में प्रभावी कॉन्ट्रैक्ट ट्रेसिंग एवं इस क्षेत्रों में आम लोगों के आवागमन को प्रतिबंध करने के लिए जोखिम चित्र एवं बफर जोन घोषित करना।
बिजली विभाग की लापरवाही के खिलाफ आंदोलन शुरू, कांग्रेस। रांची प्रदेश कांग्रेस की ओर से बिजली विभाग और केईआई कंपनी की लापरवाही के खिलाफ बुधवार से चरणबद्ध आंदोलन की शुरुआत की गई है। आंदोलन के पहले चरण में पार्टी के नेताओं, कार्यकर्ताओं ने सामाजिक दूरी का पालन करते हुए रांची स्थित बिजली मुख्यालय के समक्ष फेसबुक लाइव के माध्यम से विरोध किया। Unlock 3.0 को लेकर गाइडलाइन जारी, 31 अगस्त तक स्कूल, कॉलेज, कोचिंग बंद। देश में बढ़ते संक्रमण के बीच केंद्रीय गृह मंत्रालय ने अनलॉक थ्री को लेकर गाइडलाइन जारी कर दिए हैं। इस गाइडलाइन के अनुसार कई मामलों में छूट दी गई है तो कई चीज़ें अब भी बंद रहेंगे। गाइडलाइन में बताया गया है कि कंटेनमेंट जोन में अब भी सख्ती जारी रहेगी और पाबंदियां भी रहेंगे। आपको बता दें कि एक अगस्त से नाइट कर्फ्यू खत्म हो जाएगा। पाँच अगस्त से जिम भी खोले जा सकेंगे। हालाँकि इकतीस अगस्त तक स्कूल कॉलेज बंद रहेंगे और मेट्रो, सिनेमाघर, स्विमिंग पूल भी बंद रहेंगे। भारत के लिए ऐतिहासिक दिन, राफेल विमान भारत आया सांसद। रांची के सांसद संजय सेठ ने राफेल लड़ाकू विमान के भारत पहुँचने पर खुशी जाहिर की है। सांसद ने बुधवार को कहा कि आज भारत के 130 करोड़ भारतवासियों के लिए गौरव का पल है। आज सभी भारतीयों की छाती गर्व से ऊँचा हुआ है। राष्ट्रीय शिक्षा नीति लागू किए जाने का स्वागत किया एबीवीपी। अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद के बिहार झारखंड क्षेत्र के क्षेत्रीय संगठन मंत्री निखिल रंजन ने भारत सरकार की ओर से राष्ट्रीय शिक्षा नीति को लागू किए जाने का स्वागत किया है। उन्होंने बुधवार को कहा कि नई शिक्षा नीति से उच्च शिक्षण संस्थानों को बहुविषयक विश्वविद्यालयों को परिपक्व करने की योजना एवं ज्ञान का पूर्ण केंद्र बनाने पर जोर देने से उच्च शिक्षा की दिशा में एक अच्छा बदलाव आएगा। निशिकांत दुबे की सदस्यता समाप्त हो झामुमो। झारखंड मुक्ति मोर्चा ने कहा है कि गोड्डा से भाजपा सांसद निशिकांत दुबे की सदस्यता समाप्त करने के लिए पार्टी से चुनाव आयोग से जाँच कराने की मांग की है। साथ ही लोकसभा अध्यक्ष को भी इनकी सूचना दी गई है। झामुमो महासचिव और प्रवक्ता सुप्रीमो भट्टाचार्य ने बुधवार को बरियातू स्थित पार्टी कार्यालय में आयोजित प्रेस वार्ता में इसकी जानकारी दी है। खेलगांव स्थित आइसोलेशन वार्ड का निरीक्षण मंत्री। झारखंड के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता बुधवार को खेलगांव स्थित आइसोलेशन वार्ड के निरीक्षण किया। सूबे में बढ़ी संक्रमण को लेकर स्वास्थ्य मंत्री लगातार व्यवस्थाओं की समीक्षा कर रहे हैं। इसी क्रम में उन्होंने सदर अस्पताल का भी दौरा किया और खेलगांव स्थित आइसोलेशन वार्ड का निरीक्षण किया। पुलिस कर्मियों को 50 लाख की बीमा किया जाए, police men's association. Jharkhand police men's association के प्रांतीय अध्यक्ष नरेंद्र कुमार ने कहा कि सभी पुलिस कर्मियों को 50 लाख का बीमा किया जाए। साथ ही ड्यूटी के दौरान मौत होने पर आश्रितों को रिटायरमेंट तक पूरा वेतन दी जाए। कुमार ने बुधवार को कहा कि समाचार पत्रों में एक खबर छपी है कि कर्मचारियों का इंक्रीमेंट रोक दी जाएगी और बहुत सारे ट्रेजरी से बिल वापस कर दिए जा रहा है। इस संबंध में अगर राज्य सरकार पत्र निर्गत करती है तो पुलिस मेंस एसोसिएशन इसका पुरजोर विरोध करेगा।
झारखंड में दूसरे राज्यों के संक्रमित मरीजों की अस्पतालों में सीधी भर्ती पर रोक लगा दी गई है। इसका मुख्य कारण बढ़ते संक्रमण को बताया गया है।
राज्य
राज्य भर में संक्रमण से छह की मौत हुई है, जिसमें एक बैंक मैनेजर व दूसरा गुमला पुलिस विभाग के वरीय अधिकारी का चालक बताया जा रहा है, जबकि तीसरा मौत अरगोड़ा निवासी छप्पन वर्षीय वृद्ध, जबकि अन्य चौवन वर्षीय महिला कचहरी की रहने वाली थी। शेष दो की मौत धनबाद से हुई है।
बाबूलाल।
मरांडी ने टाटी झरिया पुल का अविलंब निर्माण कराने को कहा है, जिसे लेकर मुख्यमंत्री को पत्र भी लिखे हैं। कोडरमा जिला से पुलिस ने आठ चोर अपराधियों को गिरफ्तार किया है, जिनके पास से सत्रह ग्राम के गहने भी बरामद किए गए हैं। खूंटी जिला में एक अगस्त से व्यवसायियों ने स्वयं संपूर्ण लॉकडाउन का निर्णय लिया है। कोडरमा जिला के सतगावां प्रखंड अंतर्गत मनरेगा में अनियमितता को लेकर मुखिया सहित दो रोजगार सेवक पर कार्रवाई हुई है। देवघर में गव्य विकास पशुपालन विभाग में निबंधन के नाम पर की जा रही अवैध उगाही। धन्यवाद।
यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों को व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम पर शेयर करें। आप कमेंट में अपना सुझाव दे सकते।